नमस्कार दोस्तों, practical experience technician Tapan YouTube channel में आप लोगों का स्वागत है। आज कुछ नया सीखते हैं। दोस्तों, आज मैं आप लोगों को मैग्नेट का चेकिंग के बारे में बताऊंगा। और जब आप कोई भी इलेक्ट्रिकल का इंटरव्यू दीजिएगा तो देखिएगा आपसे क्या पूछेगा, multimeter, analogue type megger, digital megger और सीरीज लैम्प से एक मैग्नेट को प्रॉपर तरीके से चेक किस तरह करेंगे कि कौन सा मैग्नेट हमारा ख़राब है, कौन सा मैग्नेट हमारा अच्छा है। इसके साथ दोस्तों और एक फॉल्ट हम लोगों को देखने के लिए मिल जाता है कि अगर आपका मैग्नेट में कुछ भी प्रॉब्लम होता है तो कभी-कभी आपका मैग्नेट पैनल में ट्रांसफार्मर जल जाता है। लेकिन ऐसा क्यों होता है, किस लिए होता है, टोटली आज इस वीडियो में आप लोगों के अंदर में जितना सारा डाउट है सारा डाउट मैं क्लियर करूंगा। और जब आप कोई भी इंटरव्यू दीजिएगा तो प्रॉपर तरीका से स्टेप बाय स्टेप आप समझा भी सकते हैं, इसके ऊपर बिल्कुल भी कुछ भी डाउट नहीं रखना है। जैसे दोस्तों ऑलरेडी मैं मैग्नेट पैनल के ऊपर वीडियो भी बनाया हूँ, पावर सर्किट, कंट्रोल सर्किट और डिस्चार्ज सर्किट। अगर ये सब वीडियो को आप नहीं देखे हैं तो ज़रूर देख लीजिएगा। और आप लोग हमसे क्या रिक्वेस्ट किए थे कि मैग्नेट पैनल में रेजिस्टेंस कितना ओम्स का लगाएंगे और कैपेसिटर कितना माइक्रोफैराड का लगाएंगे वो भी बताइएगा। तो इसके ऊपर ऑलरेडी मैं जिस तरह से वीडियो बना के समझाया हूँ, आज इस वीडियो में मैं तो आप लोगों को स्टेप बाय स्टेप समझाऊंगा। इसके साथ दोस्तों जितना सारा मेरा यूट्यूब का फ्रेंड है मेरे पास काम करने के लिए आ सकते हैं, लेकिन किस तरह से आना है इसके बारे में भी बताऊंगा। पहला दोस्तों हम लोगों का आ जाता है कि ये जो मैग्नेट है तो ये मैग्नेट हमारा कितना किलोवाट का है। तो आज जो मैं आप लोगों को बता रहा हूँ ये हमारा एक 22 किलोवाट का मैग्नेट है। और 22 किलोवाट का मैग्नेट अगर आप एसएमएस में काम करते हैं या दूसरा कोई भी कंपनी में काम करते हैं तो देखिएगा ज़्यादातर हम लोगों को 22 किलोवाट का भी रहता है, इससे थोड़ा छोटा भी रहता है और बड़ा भी रहता है। लेकिन जो जो चेकिंग के बारे में मैं बताऊंगा सबका चेकिंग आपका सेम रहता है। कोई भी मैग्नेट में एकदम आसान तरीका से दो मिनट के अंदर में चेक कर सकते हैं। अभी पहला चेकिंग होता है हमारा मल्टीमीटर से, ठीक है। तो मल्टीमीटर से हमको चेक किस तरह से करना है वो भी जानना ज़रूरी है। तो इसके लिए हमारे पास एक मल्टीमीटर है। तो जब भी आप मल्टीमीटर को सेट कीजिएगा तो किसमें सेटिंग करना है कि जब आप इंटरव्यू भी दे रहे हैं उस टाइम भी आपको बताना है कि मल्टीमीटर को हम ओम्स में सेटिंग करेंगे इस जगह में। और ये हमारा एक डिजिटल मल्टीमीटर है और ये टोटली ऑटो सिस्टम है, लेकिन इसमें चेंज भी होता है। ये जो पीला वाला स्विच है इसको दबा दबा कर हम लोग चेंज करते हैं। जैसे क्वांटिन्यूटी का भी आप चेकिंग कर सकते हैं, इसके बाद हमारा डायोड का भी चेकिंग कर सकते हैं, उसके बाद हमारा आ जाता है ओम्स का चेकिंग। तो जब भी आप मैग्नेट का Coil को चेक करिएगा तो आपको ओम्स में चेकिंग करना है। और कोई कोई देखिएगा मल्टीमीटर में आपका क्या लिखा रहता है, दो सौ ओम्स लिखा रहता है, तो उस पर भी आप आराम से चेक कर सकते हैं। मैं आप लोगों को हमेशा बताया हूँ कि मल्टीमीटर में हमारा दो गो लीड होता है, एक हमारा कॉमन रहता है, एक हमारा भी और ओम्स लिखा हुआ रहता है। तो जो भी और ओम्स लिखा हुआ रहता है इसमें हमको लाल वाला मल्टीमीटर का लीड लगाना है, जो कॉमन वाला है इसमें आपको ब्लैक कलर का लीड लगाना है। उसके बाद आपको चेक करना है। तो सेम टू सेम दोस्तों मैं भी यहाँ पे मल्टीमीटर ऑलरेडी बना के रखा हूँ, तो आप लोगों को बहुत क्लीन आसान तरीके से समझ में आ जाएगा। अभी इस जगह में दोस्तों जब आप मल्टीमीटर में चेक करिएगा तो मल्टीमीटर को तो आप ओम्स में सेटिंग कर लिए हैं, तो एक लीड आपको क्या करना है, एक लीड आपको कॉमन वाला जो लीड है, ये जो मैग्नेट का Coil है इसका जो टर्मिनल है, टर्मिनल में एक पॉइंट में लगाना है, और जो दूसरा मल्टीमीटर का लीड है ये भी एक पॉइंट में आपको लगाना है। उसके बाद आपको देखना है कि ये जो आपका मैग्नेट है, ये मैग्नेट का Coil का रेजिस्टेंस वैल्यू कितना बता रहा है, और ये रेजिस्टेंस वैल्यू चेक करिएगा तभी आपको पता चलेगा कि कौन सा मैग्नेट हमारा अच्छा है, कौन सा मैग्नेट हमारा ख़राब है। तो इस जगह में हमारा कितना वैल्यू बताना चाहिए, तो ज़्यादातर देखिएगा ये जो 22 किलोवाट का मैग्नेट है इसमें आपका 3.5 ओम्स बता रहा है, 3.5 ओम्स बता रहा है। इसका मतलब है हमारा जो ये मैग्नेट का Coil है ये ठीक है, Coil में कुछ भी प्रॉब्लम नहीं है। इसमें हम लोग और एक चेकिंग करते हैं कि मैग्नेट जो है इसका Coil ये हमारा बॉडी है या नहीं है। तो मल्टीमीटर में आपको क्या सेटिंग करना है, क्वांटिटी में सेटिंग करना है, आप देख सकते हैं। लेकिन क्या होता है मल्टीमीटर में कभी-कभी आपका बॉडी नहीं बताता है। इसके लिए हम लोग क्या करते हैं, ये जो Coil है और Coil के जो जिसके अंदर आपका मैग्नेट है उसके अंदर तो Coil है, और उसके अंदर आपको देखना है कि Coil हमारा बॉडी के साथ टच हुआ है या नहीं हुआ है। इसके लिए हम लोग एनालॉग टाइप मेगर और डिजिटल टाइप मेगर यूज करते हैं। अभी इस जगह में दोस्तों क्वांटिटी में आपको बॉडी नहीं भी बताया फिर भी कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन ये जो आपका रेजिस्टेंस वैल्यू आया 3.5, यही आपको देखना है कि हमारा बता रहा है या नहीं बता रहा है। इसके जगह में दोस्तों अगर आपका 0.00 ओम्स बता रहा है तब आपको समझना है कि जो हमारा मैग्नेट है इसका Coil में हमारा कुछ ना कुछ फॉल्ट हुआ है। अभी जो आप मैग्नेट चेक कर रहे हैं ये तो हमारा कौन सा मैग्नेट है ये भी आपको जानना ज़रूरी है, क्योंकि जब आप इंटरव्यू दीजिएगा तब आपसे पूछेगा कि आप कौन सा मैग्नेट में काम किए हैं। एक नंबर में आ जाता है हमारा कूल मैग्नेट, दो नंबर में आ जाता है हमारा Hot Magnet.
अगर कूल मैग्नेट में काम किए हैं तो आपको कूल वाला के बारे में बताना है, अगर हॉट मैग्नेट में काम किए हैं तो हॉट वाला का चेक करके आपको एक बार प्रैक्टिकल में देखना है, उसके बाद बताना है। क्योंकि दोस्तों मैं आप लोगों के साथ टोटली प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस शेयर करता हूँ, पहले मैं खुद सब कुछ चेक करके देखता हूँ, उसके बाद मैं आप लोगों को बताता हूँ। क्योंकि जब भी आप कोई भी कंपनी में काम कीजिएगा तो मेरा वीडियो के साथ आपका चेकिंग प्रोसेस भी सेम टू सेम मैच होना चाहिए, तभी क्या होगा आपके अंदर में जितना सारा डाउट है सारा डाउट क्लियर होगा। अभी इस जगह में अगर आप कूल मैग्नेट में काम किए हैं, ज़्यादातर एसएमएस डिपार्टमेंट देखिए अगर कूल मैग्नेट रहता है तो इसमें और एक क्वेश्चन आ जाता है कि कूल मैग्नेट हमारा होता क्या है। तो कूल मैग्नेट होता है कि जितना ज़्यादा आपका मैग्नेट ठंडा रहेगा उस टाइम आपका पीक आयरन, स्पॉन्ज, स्क्रैप बहुत ज़्यादा पकड़ेगा, ठीक है। और हॉट मैग्नेट में क्या होता है कि मैग्नेट हमारा जितना गर्म होगा तो हमारा जो देखिएगा सीसीएम में अगर आप लोग काम किए हैं तो ब्लेड जो रहता है, ब्लेड को देखिएगा हॉट मैग्नेट लगा हुआ रहता है उसमें बहुत ज़्यादा करके ब्लेड पकड़ता है। तो हॉट मैग्नेट जितना ज़्यादा गर्म होगा उतना ज़्यादा आपको माल पकड़ेगा। कूल मैग्नेट है जितना ज़्यादा ठंडा होगा उतना ज़्यादा आपका माल पकड़ेगा, बहुत सिंपल तरीका से। अभी ये जो चेकिंग हो रहा है ये हमारा है कूल मैग्नेट, और कूल मैग्नेट का जो आपका ओम्स वैल्यू है 3.5 है, तब हमारा Coil ठीक है। अगर जीरो जीरो बता रहा है मल्टीमीटर में रेजिस्टेंस वैल्यू तो हमारा ख़राब है। इसके बाद दोस्तों आ जाता है हमारा एनालॉग टाइप का मेगर। तो एनालॉग टाइप का मेगर में देखिएगा एक आपका इस जगह में हैंडल लगा हुआ रहता है, तो हैंडल को हम लोग घुमाते हैं, उसके बाद हम लोग चेक करते हैं। लेकिन ये भी आपको जानना ज़रूरी है, जो आप हैंडल को घुमा के वोल्टेज बना रहे हैं वो कौन सा वोल्टेज है। ये हम लोगों को दोस्तों रहता है कि डीसी वोल्टेज है, ठीक है। और डीसी वोल्टेज से ही हम लोग चाहे मोटर हो या मैग्नेट हो, कोई भी Coil रहता है, इसको हम लोग डीसी वोल्टेज दे के चेक करते हैं। इसका भी एक दोस्तों चेकिंग होता है। ये जो आपका मल्टीमीटर है, मल्टीमीटर को आपको डीसी वोल्टेज में सेटिंग करना है, और उसके बाद ये जो एनालॉग टाइप का मेगर है इसको आप जब घुमाइएगा तो मल्टीमीटर को तो आप डीसी वोल्टेज में सेटिंग कर लिए, एक लीड आप लाइन में लगा दिए, एक लीड आप अर्थ में लगा दिए। उसके बाद जब आप एनालॉग टाइप का मेगर को हाथ से घुमाइएगा तो आपका देखिएगा डीसी वोल्टेज कितना आ रहा है। ज़्यादातर देखिएगा थोड़ा सा स्लो घुमाइएगा तो आपका 500 वोल्टेज डीसी आता है। कभी-कभी क्या होता है इससे ज़्यादा भी आता है, 522 हो गया या 523 हो गया, इसी के आसपास आपका डीसी वोल्टेज आएगा। इसका मतलब क्या हुआ कि एनालॉग टाइप का मेगर को जब आप घुमा रहे हैं, इससे हमारा जो डीसी वोल्टेज आ रहा है तो हम लोगों का ये Coil के अंदर घूमते हुए आ रहा है तभी आपका बता रहा है, ठीक है। तो हम लोग इस पर भी दो गो चेकिंग करते हैं। क्या क्या चेकिंग करते हैं के जो आपका एनालॉग टाइप का मेगर है इस पर भी आपका दो गो लीड है, ठीक है। एक आपका लाइन में लगाना है, एक आपका अर्थ में लगाना है। और बीच में जो देखिएगा जी वाला भी ऑप्शन रहता है, इसमें आपको कुछ भी करना नहीं है और कोई भी लीड आपको लगाना नहीं है। एक लाइन में लगा दिए, एक अर्थ में लगा दिए। इसके बाद आपको ये Coil को चेक करना है, तो उस टाइम आपको किस तरह से चेक करिएगा, एक लीड आपको इसमें लगाना है, जो आपका मैग्नेट का टर्मिनल है, टर्मिनल का एक पॉइंट में आपको लगाना है और दूसरा पॉइंट में आपको क्या करना है, आपको मैग्नेट का बॉडी के साथ लगाना है, ठीक है। लेकिन जब आप बॉडी के साथ लगाइएगा तो क्या होता है, इस जगह में थोड़ा सा बहुत अच्छा से क्लीन कर लीजिएगा, मतलब साफ कर लीजिएगा, नहीं तो क्या होगा, कभी-कभी बताएगा, कभी-कभी नहीं बताएगा। और एक चेकिंग होता है कि मेगर हमारा सही है या ख़राब है। उस टाइम हम लोग क्या करते हैं, लाइन और अर्थ ये जो दोनों लीड है दोनों को आपस में टच करते हैं और देखते हैं कि हमारा मेगर जीरो हो रहा है या नहीं हो रहा है। अभी इस जगह में दोस्तों जो लाइन वाला लीड है ये तो आप जो मैग्नेट है इसका टर्मिनल में एक पॉइंट में लगा दिए और जो अर्थ लिखा हुआ है ये मैग्नेट का बॉडी में लगा दिए। इसके बाद आपको देखना है कि insulation resistance वैल्यू हमारा कितना बता रहा है, मतलब ये जो आपका Coil है ये Coil के साथ बॉडी का टच है या नहीं है, और अगर टच है तो कितना परसेंट है, ठीक है। तो इस जगह में जब आप चेक करिएगा एनालॉग टाइप का मेगर से, उस टाइम अगर आपका बता रहा है 0.50 मेगा ओम्स, तब आपको समझना है कि हमारा ये जो Coil है ये Coil आपका बॉडी के साथ टच नहीं हुआ है। और जब आपका टच हो जाएगा उस टाइम क्या होगा, उस टाइम आप देखिएगा जीरो जीरो बता रहा है मेगा ओम्स, ठीक है। अगर जीरो जीरो बताएगा तो आपको क्या समझना है कि हमारा Coil के साथ बॉडी का टच हो गया है, इसीलिए बता रहा है। तो ये हमारा एनालॉग टाइप का चेकिंग हो गया। अभी डिजिटल टाइप का मेगर से भी देख लेते हैं। डिजिटल टाइप का मेगर में अगर काम कीजिएगा तो इसमें एकदम साफ साफ दो गो पॉइंट रहता है, एक आपका लाइन रहता है, एक आपका अर्थ रहता है, और इसी में हम लोगों को दो गो लीड लगाना पड़ता है, ठीक है। अभी जब आप डिजिटल टाइप का मेगर से चेक करिएगा तो आपको एक सेटिंग पॉइंट मिलता है कि आपको 250 में चेक करना है या 500 में चेक करना है या 1000 में चेक करना है। अगर कोई इंटरव्यू दीजिएगा तो आप एकदम क्लीन बताइएगा कि हम 500 मेगा ओम्स वाला में सेटिंग करके चेक करेंगे, ठीक है। मतलब ये जो एनालॉग टाइप का मेगर है इसको आप घुमा के क्या बना रहे थे, इसमें से आपका डीसी वोल्टेज निकल रहा था, इससे भी आपका डीसी वोल्टेज ही निकलेगा। तो 500 वोल्टेज हम लोगों को चाहे एक मोटर रहता है या मैग्नेट का Coil रहता है तो 500 वोल्ट दे के ही हम लोग चेक करते हैं, ज़्यादा वोल्टेज नहीं दे सकते। किस लिए?
कि ये जो Coil है, ये Coil आपका ख़राब होने का चांस बहुत ज़्यादा रहता है। इसीलिए कभी-कभी देखिएगा इलेक्ट्रिकल इंटरव्यू में पूछता है कि जो आपका तीन एचपी का या दस एचपी का या पाँच एचपी का मोटर है, कितना का मेगर से चेक करिएगा। तो हम लोग क्या बताते हैं कि जब भी हम लोगों को चेक करना होगा हम 500 वोल्ट का मेगर से ही चेक करेंगे, ठीक है। जो 500 वोल्ट हम लोग बोलते हैं, ठीक है, तो ये कहाँ से बनता है? जब आप एनालॉग टाइप मेगर को घुमाइएगा तभी आपका 500 वोल्ट बनता है। और डिजिटल टाइप का मेगर में क्या होता है, इसमें आप जैसे ही ऑन कीजिएगा उसके बाद आप 500 वोल्ट में सेटिंग कर दिए, सेटिंग करने के बाद ये जो लाइन वाला लीड है और अर्थ वाला लीड है, ये दोनों में टच करिएगा तब भी आपका जीरो हो जाएगा। और जब आप चेकिंग कीजिएगा, चेकिंग प्रोसेस भी आपका सेम रहता है। जो आपका मैग्नेट का टर्मिनल है, जो लाइन वाला पॉइंट है, ये मैग्नेट का टर्मिनल में लगाना है, और ये जो दूसरा पॉइंट है ये मैग्नेट का बॉडी में लगाना है। और देखना है कि हमारा insulation resistance वैल्यू कितना बता रहा है। लेकिन इसका भी एक चेकिंग का प्रोसेस होता है। क्या चेकिंग, हम लोग कौन सा मैग्नेट चेक कर रहे हैं, कूल मैग्नेट चेक कर रहे हैं। तो जब आपका मैग्नेट बहुत ज़्यादा गर्म हो जाएगा उस टाइम कभी-कभी क्या होता है कि ये जो डिजिटल टाइप का मेगर है इसमें आपका जीरो बता देता है, ठीक है। तो उसको देख के आपको बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेना है। अगर आपका जीरो बता रहा है तो मैग्नेट को एकदम बहुत अच्छा से पंखा लगा के ठंडा करना है, और ठंडा करने के बाद फिर दोबारा चेक करना है। जब आप दोबारा चेक करिएगा तब देखिएगा 522 बता रहा है या 822 बता रहा है। तो ये जो मेगा ओम्स बता रहा है मतलब आपका Coil बिल्कुल भी ठीक है। लेकिन जब आपका इसी जगह में जीरो जीरो हो जाएगा तब आपको समझना है कि हमारा Coil बिल्कुल भी ख़राब हो गया है। मतलब ये बॉडी के साथ एक आप लगा दिए हैं और एक आप जो मैग्नेट का Coil है उसका टर्मिनल में लगा के चेक कर रहे हैं। और जिस तरह से मैं आप लोगों को बता रहा हूँ यही सेम टू सेम चेकिंग होता है। कभी-कभी हम लोग क्या करते हैं, ये जो अर्थ वाला लीड है ये भी जो दूसरा वाला टर्मिनल रहता है इस पे भी लगा के देखते हैं कि हमारा Coil ठीक है या नहीं है। और मल्टीमीटर में हम लोग क्या चेक करते हैं, क्वांटिन्यूटी चेक करते हैं कि ये Coil हमारा कहीं कट गया है या नहीं कट गया है। यही सेम टू सेम चेकिंग रहता है। लेकिन मल्टीमीटर में आपको सेटिंग बदल के देखना है कि किस टाइम हमको क्वांटिन्यूटी में चेक करना है, किस टाइम हमको रेजिस्टेंस चेक करने के लिए ओम्स में सेटिंग करना है। और मेगर से भी आप ये जो Coil को चेक कर रहे हैं उस टाइम भी आपको ध्यान में रखना है कि ये जो हम बॉडी वाला चेकिंग बताए हैं ये हमारा insulation resistance वाले चेकिंग है और ये बहुत ही इम्पोर्टेंट होता है। और ये जो Coil कट गया है कि नहीं कट गया है, सीधा आपको ये वाला जो लीड है इसमें लगा दीजिएगा, तब भी आपका कन्फर्म हो जाएगा कि Coil का तो हमारा चेकिंग हो गया, लेकिन वो तो हमारा रेजिस्टेंस बता रहा है। लेकिन हम लोगों को क्या चेकिंग करना है, insulation resistance वैल्यू। और जो हम लोग मेगर से चेक करते हैं insulation resistance value चेक करते हैं, और जो मल्टीमीटर से चेक करते हैं वो हम लोग रेजिस्टेंस वैल्यू चेक करते हैं। अभी दोस्तों ये तो हो गया हमारा कूल मैग्नेट का चेकिंग। हॉट मैग्नेट का भी चेकिंग यही सेम टू सेम प्रोसेस आपका रहता है। मतलब कोई कोई मैग्नेट में क्या होता है कि आपका दो गो Coil रहता है, चाहे आपके पास दो गो Coil रहे या तीन वाला रहे या चार वाला रहे, बहुत टाइप का मैग्नेट आपको देखने के लिए मिल जाएगा। कब देखने के लिए मिलेगा? जब आप बहुत बड़ा बड़ा कंपनी में काम कीजिएगा तो बहुत टाइप मैग्नेट आपको देखने के लिए मिल जाएगा। लेकिन जितना सारा चेकिंग का प्रोसेस मैं बताया हूँ इसमें से आपको कुछ भी अलग नहीं करना है, चेकिंग प्रोसेस आपका सेम टू सेम रहता है। अभी सीरीज लैम्प से किस तरह से चेक करना है, सीरीज लैम्प के लिए हमारा 230 वोल्ट एसी सप्लाई चाहिए, ठीक है। तो एसी सप्लाई में हमारा एक फेज का हो गया और एक हमारा न्यूट्रल हो गया, ठीक है। तो न्यूट्रल का आपको क्या करना है, सीधा ये जो आपका हॉट मैग्नेट है ये आपको किसमें देना है, बॉडी में देना है, ठीक है। बॉडी में दे दिए मतलब ये पूरा आपका न्यूट्रल हो गया। अभी न्यूट्रल अगर बॉडी में टच होगा तो किसी भी हाल में चाहे एमसीसी भी रहे या फ्यूज रहे कटेगा नहीं। और ये जो फेज वाला सप्लाई है ये आपको टर्मिनल में लगाना है, ठीक है। और जो आपका मैग्नेट का Coil का टर्मिनल में आप लगाए हैं, अगर इसके साथ आपका बॉडी के साथ बल्ब जल रहा है, चाहे आपका 100 वाट का हो या 200 वाट का हो, बल्ब अगर जल रहा है तब आपको समझना है कि ये जो Coil है, Coil हमारा बॉडी हो गया है। और Coil कट गया है या नहीं कट गया है उस टाइम हम लोग क्या चेक करते हैं, उस टाइम में हम लोग एक चेकिंग होता है। क्या चेकिंग होता है, ये न्यूट्रल वाला लीड जो है ये हम लोग को डायरेक्ट Coil में लगाना पड़ता है। इस टाइप से जब लगाइएगा, अगर बल्ब होल्डर आपका जल रहा है तब आपका Coil ठीक है, अगर बल्ब होल्डर नहीं जल रहा है तब हमारा Coil कट गया है, मतलब ये जो Coil घूमते घूमते आ रहा है इसका कहीं से आपका कट गया है। तो ये भी हमारा सीरीज लैम्प का चेकिंग हो गया। अभी जो insulation resistance वैल्यू हम लोग चेक करते हैं वो भी जानना ज़रूरी है। तो जैसे हम शुरू में आप लोगों को बताया है कि एक लीड आपको बॉडी के साथ दे देना है। बॉडी के साथ जब आप बल्ब होल्डर को लगाए हैं, अगर बल्ब होल्डर बॉडी के साथ और जो दूसरा वाला लीड है ये आप जो मैग्नेट है इसका टर्मिनल में लगाए हैं, अगर बल्ब होल्डर आपका जल रहा है तो उस टाइम आपका समझना है कि ये जो हमारा मैग्नेट का Coil है ये हमारा ख़राब हो गया है, बॉडी हो गया है। तो दोस्तों आज इस वीडियो में मैं आप लोगों को जिस तरह से स्टेप बाय स्टेप जितना सारा चेकिंग बताया हूँ, एक मैग्नेट को चेक करने के लिए इतना सारा चेकिंग करना बहुत ही ज़रूरी है। जब तक आप इतना सारा चेकिंग नहीं कीजिएगा तब तक आप कभी भी कन्फर्म होकर ये नहीं बोल सकते हैं कि हमारा कौन सा मैग्नेट अच्छा है, कौन सा मैग्नेट ख़राब है। और इस वीडियो को देखने के बाद आपके अंदर में कुछ भी डाउट नहीं रहेगा, कभी भी आप प्रैक्टिकल में चेक करके देख लीजिएगा, एकदम मेरे साथ सेम टू सेम मैच होगा ही। क्योंकि दोस्तों मैं आप लोगों के साथ टोटली प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस शेयर करता हूँ। पहले मैं खुद ये सब चेक करता हूँ, उसके बाद मैं आप लोगों को बताता हूँ। और दोस्तों मैं आप लोगों के लिए जो ऑफ़र देता हूँ, जैसे मैं अभी जो कंपनी में ज्वाइनिंग किया हूँ तो मैं आप लोगों के लिए क्या ऑफ़र लेकर आया हूँ, कि अगर आप लोगों को मेरे साथ ड्यूटी करना है तो मेरा जो ये व्हाट्सअप नंबर है इसमें आप लोगों को बायोडाटा सेंड करना है, ठीक है। जब आप बायोडाटा सेंड कीजिएगा तो मेरा जो सीनियर है डिपार्ट का उसको मैं फॉरवर्ड करता हूँ, फिर आपके पास क्या होगा, कॉल जाएगा। और अभी तक जितना सारा फ्रेंड मेरा व्हाट्सएप ग्रुप के साथ जुड़े हुए हैं तो ऑलरेडी बहुत सा फ्रेंड हमको बायोडाटा भेजा भी है और उसमें से जितना सारा फ्रेंड को कॉल ऑलरेडी चला गया है तो आप लोग आइए ज्वाइनिंग भी कीजिए। लेकिन इस वीडियो में कमेंट ज़रूर कीजिएगा कि कौन कौन सा फ्रेंड के पास ऑलरेडी कॉल पहुंच गया है, क्योंकि बहुत सा फ्रेंड है जो मेरा व्हाट्सएप ग्रुप में जुड़ा हुआ नहीं है और अभी तो व्हाट्सएप ग्रुप में मेरा और जगह भी नहीं है क्योंकि फुल फुल हो गया है। इसीलिए आप लोग क्या कीजिएगा, मेरा जो टेलीग्राम चैनल है इसको भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मेरा जो यूट्यूब चैनल है इसका डिस्क्रिप्शन में ये जो आपका टेलीग्राम चैनल है इसका लिंक आपका मिल जाएगा। तो दोस्तों आज के वीडियो के लिए इतना ही। अगर वीडियो अच्छा है तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि दोस्तों मैं जो यूट्यूब चैनल चलाता हूँ ये भी मैं सोचता हूँ कि मेरा एक फैमिली टाइप का है, इसीलिए मैं काम के साथ साथ आप लोगों को क्या करता हूँ, कुछ समझाता हूँ और कुछ काम के बारे में भी बताता हूँ। जब आप मेरे साथ जुड़ा हुआ रहते हैं तब क्या होता है कि आपको कुछ भी टेंशन नहीं लेना है, आपको सिर्फ काम के बारे में जानना है, अच्छा नॉलेज बनाना है और मेरे पास आके काम करना है। और जब आप काम कीजिएगा तब क्या होगा, आपका अंदर में और भी जितना सारा डाउट है सारा डाउट क्लियर हो जाएगा, क्योंकि मैं प्रेजेंट में रहूँगा। जो भी आपके अंदर में डाउट है आप आराम से हमसे पूछ भी सकते हैं, उसके लिए कुछ भी दिक्कत नहीं है। तो इसीलिए दोस्तों देखिएगा, मैं जो भी वीडियो बनाता हूँ वीडियो के साथ साथ आप लोगों को काम के बारे में ऑफर भी दे देता हूँ। नमस्कार, जय हिंद।